सुप्रभात आज हम पढ़ेंगे विशय हिंदी विशय हिंदी में हम पढ़ेंगे अमात्रिक प्रश्णुत्तर वाक्य रचना और कवीता सबसे पहले हम पढ़ेंगे कवीता हसकर बोलो मेरी कवीता का शीश्रक है हसकर बोलो जब बोलो तब हसकर बोलो बातों में मिसरी सी खोलो, जब बोलो तब सच सच बोलो, कभी न बाते रच रच बोलो, जब बोलो तब जुक कर बोलो, सोच समझ कर रुक रुक बोलो, अपने मन की बाते खोलो जब बोलो तब हस कर बोलो धन्यवाद अब हम पढ़ेंगे वाकी रचना पहला है मेरा नाम निकिता यादव है आपका जो भी नाम होगा आप इस तरह से बोलेंगे दूसरा वाक्य है मैं एक लड़की हूँ मैं एक लड़की हूँ इसलिए मैं लड़की बोल रही हूँ अगर आप लड़का हो तो आप ऐस तरह से बोलेंगे मैं एक लड़का हूँ मैं पांच साल की हूँ आपको इस तरह से पूलना है अगर आप लड़का हो तो मैं पांच साल का हूँ मैं रोज पढ़ाई करती हूँ अगर लड़का हो तो आप मैं रोज पढ़ाई करता हूँ और लड़की हो तो मैं रोज पढ़ाई करती हूँ मुझे किकेट खेमना पसंद है धन्यवाद अब हम पढ़ेंगे प्रश्न उत्तर पहला प्रश्न है आधक यम्या की मात्रा या क्या चख चक क्या चक शेहेद चक क्या चक शेहेद चक दूसरा प्रश्न है आधक यम्या की मात्रा या क्या कर क्या कर नमन कर धन्यवाद